नमस्ते दोस्तों, RealQuickAnalysis channel पर आप सभी लोगों का स्वागत है। चलिए अब जल्दी से हम चर्चा करते हैं अपने आज के RealQuickAnalysis की।
हमारी आज की वीडियो के स्पॉन्सर हैं अजीत जी। हमें सपोर्ट करने के लिए आपका बहुत धन्यवाद। दोस्तों, अभी कल ही की तो बात है, यूएन ह्यूमन राइट्स काउंसिल के चुनाव में चीन और उसके प्यादे पाकिस्तान का चुनाव हो गया। संख्या बल का कमाल देखिए, जिसकी लाठी भैंस भी उसी की होती है। लेकिन इन दोनों देशों के चुनाव से यह तो साबित हो गया है कि पाखंडी यूएनएचआरसी की निगाहों में हिंदुओं के ह्यूमन राइट्स नहीं होते हैं। अफगानिस्तान में फंसे होने के कारण पाकिस्तान को परे रखते हुए अमेरिकन विदेश मंत्री ने अपना गुस्सा निकाला चीन पर। उनके अनुसार चीन का चुनाव होना अमेरिका का वर्ष 2018 में यूएनएचआरसी से बाहर निकलने का निर्णय सही साबित करता है। लेकिन जबकि चीन अपनी जीत का जश्न मना रहा था, तब चीन के रंग में भंग डाली अमेरिका ने। जी हाँ दोस्तों, कल अमेरिका ने तिब्बत के लिए स्पेशल कोऑर्डिनेटर की नियुक्ति कर दी है। यहाँ पर गौर करने वाली बात यह है कि वर्ष 2017 से आज तक यह पद खाली पड़ा था। इस प्रकार ट्रंप प्रशासन के चार सालों के कार्यकाल में पहली बार अमेरिकन Tibet Special Coordinater पद पर किसी व्यक्ति को अपॉइंट किया गया है। इस प्रकार ट्रंप साहिब ने सही डिसीजन लेने में देरी बहुत कर दी, लेकिन अच्छी बात यह है कि उन्होंने यह घोषणा करने के लिए कम से कम अच्छे मौके की तलाश करने में सफलता प्राप्त की, क्योंकि आज या कल में इस अमेरिकन निर्णय से चीन को मिर्ची तो पक्के से लगने वाली है। राष्ट्रपति चुनाव का परिणाम चाहे कुछ भी हो, अमेरिकी प्रशासन को यह बात कम से कम अब समझ आ जानी चाहिए कि चीन की तुष्टिकरण का क्या परिणाम होता है। बात साफ है, चाइनीज ड्रैगन सिर्फ लेना और छीनना जानता है, देना नहीं। आइडियली अमेरिकन स्पेशल कोऑर्डिनेटर का काम चीन और दलाई लामा के बीच बातचीत को चालू करवाना है, लेकिन पहले भी तिब्बत के अमेरिकन स्पेशल कोऑर्डिनेटर को चीन इग्नोर करता रहा है, इसलिए हमें कोई उम्मीद नहीं है कि इस बार चीन का चाल चलन कोई ठीक होगा। लेकिन कम से कम यह अधिकारी अब तिब्बत के लोगों की धार्मिक और सांस्कृतिक पहचान को बढ़ावा देंगे और तिब्बत के लोगों के मानव अधिकारों की आवाज बुलंद करेंगे, ऐसी अपेक्षा की जा सकती है। जबकि तिब्बत पर अमेरिका ने अपना कार्ड तो खेल दिया है, हम उम्मीद करते हैं कि भारत सरकार भी जल्द से जल्द तिब्बत पर अपना मुंह खोलने की कृपा करेगी। हाल ही में हमने कई बार चीन को कहते सुना है कि वह लद्दाख को यूनियन टेरिटरी के रूप में स्वीकार नहीं करता। अब आप ही बताएं, यह कहने वाला चीन होता कौन है?
यही परिणाम होता है डिफेंसिव खेलने का। पिछले सत्तर सालों में हमने तिब्बत पर आवाज़ बुलंद नहीं की तो आज चीन लद्दाख में हमारी आवाज़ और अधिकारों को दबाने की कोशिश कर रहा है। इसलिए तो भारत के द्वारा तिब्बत को अलग देश के रूप में स्वीकार करने की मांग का हम सभी समर्थन करते हैं। जबकि चीन लद्दाख पर सवाल करता रहता है तो मोदी साहेब दलाई लामा से ऑफिशियली क्यों नहीं मिल सकते? यह बात हमारी समझ के तो बाहर है। आप ही बताएं, आखिर कब तक हम रक्षात्मक होकर किसी न किसी प्रकार से चीन का तुष्टिकरण करते रहेंगे? इतिहास गवाह है कि पिछले सत्तर सालों में इस तुष्टिकरण की पॉलिसी ने एक बार भी हमें परिणाम नहीं दिया है। फिर भी हम इस पॉलिसी के पीछे पागल बने घूमते हैं। मोदी सरकार की चाइना पॉलिसी का हम मोटे तौर पर समर्थन करते हैं। फिर भी हम सभी को उम्मीद है कि कभी ना कभी तो भारत सरकार चीन के खिलाफ आक्रामक होकर तिब्बत का मुद्दा जोरों शोरों से उठाएगी।
सो दोस्तों, ये था हमारा आज का एनालिसिस। आई होप आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो। यदि आपको ये वीडियो पसंद है तो लाइक करके आगे शेयर करना मत भूलिए। साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और अब आप हमारे इस चैनल की मेंबरशिप भी ले सकते हैं। लास्ट में दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत अधिक धन्यवाद।